Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals, मेरा नाम है निखिल भार्गव। दोस्तों, आज का ब्लॉग फोकस है FrequentUrination के ऊपर। FrequentUrination में क्या होता है, आपको बार-बार यूरिन आता है, बार-बार टॉयलेट जाते हैं। कभी-कभार ऐसा होता है कि 20 टाइम्स अ डे, 20 बार दिन में जाना पड़ता है। आपको बार-बार आने का एक बीमारी होता है, यानी ये तीन चीज़ों पे आपको लक्षण हो सकते हैं। यानी अगर ये तीन लक्षण आपकी बॉडी में हैं तो आपको यकीनन आपको बार-बार यूरिन आने का प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें सबसे पहला है डायबिटीज़। अगर आपको शुगर की बीमारी, अगर आपको डायबिटीज़ है तो इसका मतलब ये है कि आपको बार-बार यूरिन आएगा। ये ऑब्वियस है, क्योंकि डायबिटीज़ में क्या होता है, डायबिटीज़ एक ऐसा रोग है जो आपको इंटरनल वुंड्स पैदा करता है, यानी इंटरनली आपको वीक बताते रहता है, जिससे आपकी बॉडी वीक होते जाती है। क्योंकि ये काफ़ी, मतलब बहुत ही बेकार रोग माना जाता है इसको। जिन लोगों ने इनको कंट्रोल कर लिया है, जो लेवल पे रहते हैं, काफ़ी अच्छे हैं, क्योंकि उनका डाइट और उनका रूटीन, उनका जो डेली रूटीन है काफ़ी अच्छा है। है वो हेल्दी खाना, कम शुगर लेना। शुगर एकदम बंद नहीं होता है दोस्तों डायबिटीज़ में। अगर शुगर आप एकदम बंद करते हैं तो आपका ग्लूकोज लेवल है वो एकदम डाउन जाता है। उससे क्या होता है, आपका बीपी लो होता है। बीपी लो होगा तो आपको चक्कर आएँगे और आपको बॉडी में वीकनेस ज़्यादा लगेगा। तो थोड़ा बहुत शुगर आप ले सकते हैं in the form of tea. अगर टी में आप थोड़ा बहुत शुगर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पर आप रेगुलर स्वीटनेस जो फूड्स होते हैं, मतलब जो एकदम जैसे मिठाई है, अपना गुड़ है, जैगरी जिसे हम कहते हैं, वो चीज़ें आपको नहीं लेना है। शहद आप नहीं ले सकते हैं, जिनको डायबिटीज़ है वो शहद बिल्कुल ना लें, क्योंकि इससे आपको दिक्कत हो सकती है। मिश्री जिसे हम शुगर कैंडी कहते हैं, उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। इसमें ग्लूकोज की मात्रा कम रहती है कंपेयर टू शुगर। और जो प्रोसेस शुगर आता है, जो पॉलिश वाला शुगर आता है, वो तो एक तरह से पॉइजन का काम करता है डायबिटिक पेशेंट्स के लिए। तो आप ध्यान रखें कि ये चीज़ें इग्नोर करें। और अपन बात कर रहे थे FrequentUrination के लिए। FrequentUrination में सबसे पहले मैं आपको बताया डायबिटीज़ की वजह से होता है। दूसरा है ब्लैडर स्टोन। अगर आपकी बॉडी में ब्लैडर में अगर स्टोन है तो आपको ये FrequentUrination का दिक्कत हो सकता है। किडनी स्टोन, किडनी में अगर आपके स्टोन्स हैं तो दिक्कत हो सकता है, क्योंकि ये संकेत होते हैं कि आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं चेंजेस आए हैं या आपको कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस हो रहा है आपकी बॉडी को, तो ये थोड़ा आपको संकेत देता है बॉडी कि आप इस चीज़ को समझें और उस चीज़ को ध्यान दें, जिससे आपकी बॉडी अच्छे से रिकवर हो और आप उसको ध्यान देंगे तो आप उसका Cure पा सकते हैं। And the third one is anxiety disorder, यानी अगर आपको एनजाइटी है, अगर आपको रात में नींद नहीं आता है तो यूरिन आएगा, क्योंकि आपकी बॉडी <laughs> रेगुलर वर्क कर रही है। तो ऐसा होता है, जैसे आपने कभी भी प्रैक्टिकल करके देखिएगा, अगर आपको नींद नहीं आता तो आपको बार-बार टॉयलेट जाने का, बार-बार यूरिन जाने का आपको दिक्कत देगा। तो ये तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले डायबिटिक बॉडी, दूसरा है एनजाइटी, मतलब अगर आपको नींद नहीं आती है। और तीसरा है ब्लैडर स्टोन, अगर आपकी बॉडी में स्टोन है, किडनी स्टोन है, तो आपकी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आज इस ब्लॉग में हम कवर करेंगे इन सब चीज़ों को आप Cure कैसे करें, FrequentUrination का प्रॉब्लम आप कैसे Cure कर सकते हैं with the help of Ayurvedic, वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों इसमें दो चीज़ें काफ़ी अच्छा काम करती हैं। इसमें सबसे पहला स्टेज यानी पहला जो मेडिसिन है वो लेते हैं हम बहुमूत्रांतक रस। बहुमूत्रांतक रस का मतलब ये होता है, बहुमूत्रा यानी ज़्यादा पेशाब आना, ज़्यादा यूरिन आना, उसको खत्म, उसका अंत बहुमूत्रांतक रस। तो इसको हम संधि विच्छेद करेंगे तो बहुमूत्रांतक, मूत्रांतक यानी बहुमूत्र का अंत, उसका रस ये बनाया जाता है। कॉम्पोजिशन है, स्पेशल कॉम्पोजिशन है फॉर योर FrequentUrination, और इसको आप लेना है दोनों टाइम। इन चीज़ों को आप दो टाइम ले सकते हैं। टैबलेट फॉर्म में आता है बहुमूत्रांतक रस, और किसी भी कंपनी का लीजिए, सभी कंपनियां सबसे बेस्ट हैं, सभी चीज़ें अच्छी बनाती हैं। डिपेंड करता है आपका बॉडी और आपका लाइफस्टाइल, आपका डाइट, ये सब कैसा है, इन सब चीज़ों पे आयुर्वेदिक मेडिसिन डिपेंड रहती हैं। परहेज से आप रहेंगे, परहेज आप करेंगे, हल्का फुल्का खाएंगे, ज़्यादा जंक फूड नहीं लेंगे, खटाई का कम उपयोग करेंगे, टैंगी फ्लेवर जो फूड्स होते हैं उनका कम उपयोग करेंगे, तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो बहुमूत्रांतक रस आपको कैसे लेना है? बहुमूत्रांतक रस आपको शहद से लेना है। अब आप मेरे से बोलोगे क्या शहद आपने अभी मना किया डायबिटिक पेशेंट्स को, तो आप शहद से कैसे दे सकते हैं बहुमूत्रांतक? शुगर पेशेंट्स जो है वो शहद से ना लेते हुए दूध से ले सकते हैं। दूध से अगर आप लेते हैं तो अच्छे रिजल्ट्स हैं, और जो नॉर्मल पीपल्स हैं जिन्हें शुगर नहीं है पर स्टोन है या एंजाइटी है, तो उसमें आप शहद से लीजिए, काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। एक एक टैबलेट आपको लेना है सुबह खाना खाने के बाद और रात को सोते समय, ये दो टाइम है, इसको आप ले सकते हैं बहुमूत्रांतक रस। और दूसरा है, अगर ये सिंपल स्टेज है, यानी एक ये अपना पहला स्टेप है FrequentUrination के लिए, अगर इस चीज़ से नहीं होता है तो आप इस मेडिसिन के साथ, बहुमूत्रांतक रस के साथ एक मेडिसिन आपको और ऐड करना पड़ेगा, जिसे हम कहते हैं सोमनाथ रस। सोमनाथ रस दोस्तों FrequentUrination के लिए इस काफ़ी अच्छा काम करता है। ये एक लेवल अप है, यानी इसका लेवल थोड़ा बढ़ जाता है सोमनाथ रस में। इसके कॉम्पोजिशंस, इसके जो घटक हैं वो थोड़े एड ऑन हो जाते हैं कंपेयर टू बहुमूत्रांतक रस। तो इन दोनों को अगर आप साथ में लेते हैं, सिंपल शहद से लेना है, और जो डायबिटिक पेशेंट्स है वो दूध से लीजिए। और अगर आप लैक्टोज इंटॉलरेंट है, इन केस अगर आपको दूध नहीं पचता है तो आप पानी से भी ले सकते हैं। तो ये दो चीज़ें आपको लेनी है for your FrequentUrination problem. आप इसको बहुमूत्रांतक रस का एक टैबलेट और सोमनाथ रस का एक टैबलेट, ये दोनों टैबलेट फॉर्म में आते हैं। किसी भी कंपनी का लीजिए, बस आपको ख्याल ही रखना है कि आप उस परहेज के साथ रहिए और जो भी टाइम टेबल है, जो भी आपका बैलेंस डाइट है वो लीजिए, तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आयुर्वेदा टाइम कंज्यूमिंग है, तो आप इतनी जल्दी पेशेंस मत हारिएगा। थोड़ा पेशेंस से अगर आप काम करेंगे तो आपको बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे और आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी और आपको कोई भी चीज़ों का प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोनों टैबलेट आपको लेना है शहद से और दूध से भी ले सकते हैं और पानी से भी ले सकते हैं, दोनों टाइम खाना खाने के बाद। बहुमूतांतक रस और सोमनाथ रस, ये दो चीज़ें हैं जो आपको अपने ध्यान रखनी है for for your FrequentUrination। और फूड्स, जो फूड्स होते हैं अगर आप डाइट में ले रहे हैं तो खीरा ले सकते हो आप। खीरा में कोई नहीं होता, सिर्फ कैलोरीज इतनी ज़्यादा नहीं रहती हैं, तो खीरा आपके लिए अच्छा काम करेगा। आपकी किडनी स्टोन पे भी खीरा अच्छा काम करता है, कुकुम्बर हम जिसे कहते हैं। लेमन जूस, लेमन जूस भी आप ले सकते हैं या लेमन टी ले सकते हैं। लेमन टी भी काफ़ी अच्छा काम करती है आपके स्टोन्स पे और एनजाइटी को ख़त्म करता है। लेमन टी काफ़ी अच्छा काम करता है आपके एनजाइटी पे, तो आप उसको भी ले सकते हैं। जैसे आपको रात में लेने की आदत है लेमन टी, तो आप सोने से एक से डेढ़ घंटे पहले आप लेमन टी लीजिए, जिससे आपकी बॉडी में वो अच्छे से आ, मतलब डाइजेस्ट हो जाएगी और आपको अच्छी नींद आएगी। सुबह जो लेते हैं लेमन टी या ग्रीन टी, वो आप कभी भी ले सकते हैं, सुबह का कोई संबंध नहीं है। पर सोते समय अगर लेते हैं तो एक डेढ़ घंटे पहले लीजिए। और सोमनाथ रस और बहुमूत्रांतक रस आपके FrequentUrination के लिए काफ़ी अच्छा काम करता है। अदर चीज़ें जो है आपको यूरिनेशन प्रॉब्लम जो भी है तो आप मेरे से डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। ये दोनों चीज़ें मेरे पास अवेलेबल हैं और जितनी भी मेडिसिन मैं ब्लॉग में कवर करता हूँ और कॉम्पोजिशन जो भी मैं आपको बताता हूँ वो सभी मेरे पास अवेलेबल हैं, तो आप मेरे से डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है। ऑर्डर प्लेस करने का प्रोसेस और पेमेंट प्रोसेस आपको watsaap पे ही बता दिया जाता है, तो आप प्लीज़ मेरे से कांटेक्ट करिए। जो भी आपको प्रॉब्लम्स है अदर, इससे भी रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे से डायरेक्ट कांटेक्ट करिए, मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा। सो ये छोटा सा ब्लॉग दोस्तों फॉर योर FrequentUrination, ये काफ़ी सिंपल योग है जो लोगों को नहीं मालूम है, मैं उनको प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे आपको काफ़ी बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट मिले। So that's all for today guys. I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share my channel with your family friends. तब तक के लिए बाय।